नमस्कार, स्वागत है आपका Newsclick पर। मैं हूं आपकी होस्ट नीलू व्यास और इस प्लेटफॉर्म पर आप मुझे हर हफ्ते देखेंगे सारे चुनावी राज्यों की खबरों के साथ। मेरा एक प्रोग्राम है Point Of View, हर रविवार को आपके साथ उसी प्रोग्राम पर मिलूंगी। पिछले हफ्ते हमने बात की थी उत्तर प्रदेश की, जहां पर जो चुनावी सियासत चल रही है उसके बारे में आपको बताया था, और इस हफ्ते हम बात करेंगे पंजाब की। पंजाब के बारे में ये कहा जा रहा है कि जो 2022 का जो विधानसभा चुनाव है वो बहुत पेचीदा है, पिछले इलेक्शन से बहुत ज़्यादा अलग है। हमेशा हम देखते थे कि या तो शिरोमणि अकाली दल की सरकार आती थी या कांग्रेस की आती थी, लेकिन इस बार जो पॉलिटिकल प्लेयर्स हैं वो बहुत सारे हो गए हैं और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो इस इलेक्शन में प्ले आउट कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं चन्नी बनाम मोदी, यानी कि Charanjit Singh Channi बनाम नरेंद्र मोदी की लड़ाई है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी इस समय फ्रेम में है, जैसा कि जो ओपिनियन पोल्स अभी आए हैं कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने वाली है। उधर अमरिंदर सिंह का भी एक अलायंस है बीजेपी के साथ, कुछ किसान संगठन हैं वो भी चुनाव लड़ रहे हैं। तो इतने सारे पॉलिटिकल प्लेयर्स के बीच में जो चुनावी बिसात है वो कैसे बिछेगी और क्या फैक्टर्स हैं, किन मुद्दों पर इस बार पंजाब का चुनाव लड़ा जाएगा, इन सारी, इन सारे विषयों के बारे में बात करते हैं और आपको हमारे पैनलिस्ट से परिचय करवाते हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता गुरदीप सिंह सप्पल। गुरदीप, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता अमरदीप राजन जी। अमरदीप, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार, ग्रुप एडिटर डेली वर्ल्ड के अजय शुक्ला जी। अजय जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आज की चर्चा मैं अजय जी से शुरू करती हूँ। अजय जी, आ, क्या ये कहना सही होगा कि जो 2022 का जो पंजाब का चुनाव है वो इस बार पिछले कई चुनावों से अलग है?
बिल्कुल अलग है, क्योंकि पंजाब में चुनाव पहले एक वक्त था कि दो पार्टियों के बीच होता था। पिछले 2017 में ये चुनाव जो है तीन पार्टियों के बीच हो गया और आम आदमी पार्टी एक प्लेयर के रूप में सामने आ गई। लेकिन जो आम आदमी पार्टी थी 2014 में जो उसका वोट शेयर था और 2022 में जो वोट शेयर था वो 2019 में आके उसका वोट शेयर बहुत ज्यादा डाउन चला गया, मतलब 15% के करीब उनका डाउन चला गया। तो आप इससे समझ सकते हैं उनके तमाम सारे साथी उन्हें छोड़ गए और ये सारी स्थितियां हुई। अभी जब नगर निगम के चुनाव हुए थे उस दौरान वो आम आदमी पार्टी का कोई, चूंकि सिंबल पे तो लड़ी नहीं थी, लेकिन जो उनके लोग लड़ रहे थे वो हार गए अधिकतर जगह पर। तो ये स्थितियां रही हैं। तो पंजाब में लेकिन आम आदमी पार्टी एक प्लेयर के रूप में यहाँ पर स्ट्रांगली लड़ रही है और निश्चित रूप से नेता प्रतिपक्ष इनका रहा है, तो ऐसी स्थिति में इनसे उम्मीद की जाती थी।
हम्म।
तो जिस तरह की स्थितियां थी, कोविड हो और कोविड के दौरान जिस तरह से स्थिति रही हो, उस समय आम आदमी पार्टी का कोई बहुत विशेष रोल नहीं दिखाई दिया है। लेकिन एक चीज जरूर मानेंगे कि आम आदमी पार्टी के प्रति लोगों का रुझान है, लोग चाहते हैं कि एक बदलाव हो, लेकिन बदलाव किस बात पे हो।
हम्म।
एक दिल्ली मॉडल ये जो प्रस्तुत करते हैं, उस मॉडल में जी
अजय जी, आपको रोकूंगी, यहाँ पे इंटरप्ट करूंगी। जब आप कहते हैं आपके लोगों को बदलाव चाहिए, तो बदलाव का मतलब है कि ना उन्हें कांग्रेस की सरकार चाहिए और ना ही शिरोमणि अकाली दल की।
बिल्कुल सही कहना है आप। ये इस इस सोच के लोगों की संख्या काफी बढ़ी है और जिस तरह की स्थितियां हैं, लेकिन अब जिस तरह से दिल्ली मॉडल दिखाया जाता है और दूसरी चीजें बताई जाती हैं, उनके अपेक्षा में यदि बात करेंगे तो पंजाब में जो कांग्रेस सरकार है, मौजूदा सरकार है, उसने अपने अस्पतालों को बहुत बेहतर किया है।
हम्म।
हेल्थ सर्विसेज पंजाब में काफी अच्छी हैं और पंजाब में एजुकेशन के मामले में जो नेशनल डाटा भी है और उसके मुताबिक यहाँ के स्कूल्स जो है बहुत अच्छा परफॉर्म किए हैं और बहुत अच्छी स्थिति में है। तो इस तरह से जो चीजें कहते थे, और रही बात बिजली पानी और उसकी बात है, तो पंजाब में ऐसा ऐसी ना तो यहाँ कोई प्रॉब्लम रही है और ना ही कोई बहुत बड़ा इशू रहा है।
हम्म। हम्म।
यहाँ बिजली पहले ही किसानों को फ्री मिल रही है, तमाम सारी और सुविधाएं मिल रही हैं।
ओके, ओके,
तो ऐसी स्थिति में जो इश्यूज है वो कोई बहुत बड़ा एड्रेस कर लेंगे, इस बात का कोई वो नहीं नजर आता है, क्योंकि हर कोई जानता है दिल्ली में जो बजट है वो सर्फ एक्स्ट्रा बजट है, इनके पास में सरफेस बजट है, और दूसरी तरफ जो सरप्लस बजट में और यहाँ के जो कर्ज वाले बजट में दोनों में अंतर है।
ठीक है।
पंजाब के ऊपर कर, कर्ज लदा हुआ है और उस कर्ज का कारण आतंकवाद रहा है।
ओके, ओके,
तो इस स्थिति में पंजाब में ये है।
ओके,
और पंजाब में एक चीज देखिए कि पंजाब में सरकार होते हुए भी पंजाब में कांग्रेस पार्टी या पंजाब में उसके अलावा भी दूसरे दल कोई बहुत बड़ा प्रचार का अभियान नहीं चला रहे हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी का सबसे ज्यादा प्रचार हो रहा है पंजाब में। और शायद जिस तरह पैसा खर्च किया जा रहा है वो लगता है कि इतना इफरात पैसा आखिर कहां से आ रहा है, तो ये भी एक सवाल होता है।
ओके, ओके।
जी
हाँ अजय जी, अभी दूसरे राउंड पे आऊंगी आपके पास। मैं आम आदमी पार्टी के अमरदीप राजन के पास जाना चाह रही हूँ। अमरदीप जी, मुझे ये बताइए, अभी अजय जी को आप सुन रहे थे और उन्होंने कहा कि ये जो फ्री बिजली पानी के प्रोमिसेस आप दे रहे हैं दिल्ली मॉडल के तर्ज पर, पंजाब के लोगों को इन चीज़ों की कमी नहीं है, तो आप किस चीज़ का अलॉटमेंट दे रहे हैं पंजाब की जनता को? कोई नई चीज़ तो आप नहीं दे रहे हैं ना, आपकी कोई पार्टी कोई नई चीज़ ऑफर कर रही है, तो किस आधार पर आप कह रहे हैं कि देखिए आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी? क्या चीज़ ऐसी प्रॉमिस कर रहे हैं आप लोगों को?
नहीं देखिए जी, जो पंजाब के हालात हैं, जो पंजाब में शिरोमणि अकाली दल बादल और कांग्रेस पिछले 75 साल से राज कर रहे हैं, और पंजाब वाले इन पार्टियों के भ्रष्टाचार से दुखी आ चुके हैं। आप बिजली की बात करते हैं, शिरोमणि अकाली दल बादल ने प्राइवेट थर्मल प्लांट की कंपनियों से समझौते किए और उस वो समझौतों से हर साल जो 22 से 24 करोड़ रुपया उन बिजली कंपनियों को जाता है, उसकी वजह से हमें 10 रुपए यूनिट बिजली पड़ती है। और जो दिल्ली में Arvind Kejriwal जी बिजली दे रहे हैं दिल्ली वालों को, तो वो एक फ्री ऑफ कॉस्ट, वहां पे 82% लोगों का जीरो बिल आता है। तो इसी के आधार पे Arvind Kejriwal जी ये चाहते हैं कि हम जो ईमानदारी की सरकार लेके दिल्ली में काम कर रहे हैं और वो भी पंजाब में लेके आएंगे और पंजाब में इन्हीं बिजली समझौते जो हुए हैं इनको रद्द करेंगे और पंजाब वालों को भी हम हर परिवार को 300 यूनिट फ्री देंगे और जिनके गरीबों के जो पचास पचास हजार के बिल आए पड़े हैं उनसे भरे नहीं जाते और वो उनके कनेक्शन तक कट गए हैं, वो उनके सब माफ किए जाएंगे।
हम्म।
और ये 300 यूनिट सभी को होगा, ऐसा नहीं है कोई ऐसी या किसी और स्पेशली किसी वर्ग को होगा फ्री, ये सभी पंजाब वासियों को फ्री होगा। सभी लोग टैक्स भरते हैं, सभी लोग जीएसटी देते हैं। तो इसके आधार पे Arvind Kejriwal जी ने 10 जो नुकाती प्रोग्राम ये वादे किए हैं पंजाब से कि जो बहुत बड़ी जो है पंजाब में जो रोजगार है, लोगों को रोजगार नहीं मिलता, बेरोजगारी बहुत बड़े लेवल पे है, नशा पंजाब में बहुत बड़े लेवल पे है, जो शिरोमणि अकाली दल बादल ने शुरू किया था। और आप चन्नी साहब ने एक ड्रामा किया जो लास्ट पे आके विक्रमजीत मजीठिया के ऊपर एफआईआर की नशे को लेके, तो एक जस्ट ड्रामा था।
हम्म।
वो आज पंद्रह बीस दिन वो भगोड़ा रहते हैं तो पुलिस उनको पकड़ नहीं पाती और आप वो जमानत उनको मिल जाती है, तो वो आज बाहर हैं, तो वो ब्लेम लगा रहे हैं कि मैं तो मतलब कि इन्हीं जो राहु केतु जो मंत्री हैं इनसे मेरी रोज बात होती थी, इनको पता था मैं कहाँ रहता था। तो मैं शुक्ला जी को कहना चाहता हूँ जो झूठ की राजनीति कांग्रेस और अकाली दल कर रहे हैं वो ना करें। और ये एक बात प्रचार की कर रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के पास कहाँ पैसा आता है, आम आदमी पार्टी के जो पंजाब के लोग हैं वो पैसा लगा रहे हैं। चन्नी ये कहते हैं कि कांग्रेस ने प्रचार नहीं किया, अकाली दल ने प्रचार नहीं किया। चन्नी साहब को जस्ट 110 दिन में कांग्रेस की हाई कमांड ने एक चेहरा बनाया। चन्नी साहब के होर्डिंग वहां भी लगे, जंगलों में भी लगे, जहां पे कोई आता जाता नहीं है, वहां पे भी चन्नी साहब के होर्डिंग ही होर्डिंग दिखाई देते थे पंजाब में। और ये बात करते हैं प्रचार की, आम आदमी पार्टी आम लोगों की पार्टी है। और मैं एक बात इनको और बता देना चाहता हूँ, ये पार्टीज की बात करते हैं कि पहले ओनली दो पार्टी थी, अकाली दल और कांग्रेस, जो कि मिलके पंजाब वालों को खा रही थी। जब आम आदमी पार्टी आई तो इनको लगा कि अब तो ये चेंज होगा, लोग आम आदमी पार्टी की तरफ चल पड़े हैं। तो इस बार ये पांच और छह पार्टी आ गई हैं।
चलिए अमरजीत जी, अमरजीत जी, अमरजीत जी को भी सुनना चाहती हूँ, लेकिन जिस तरीके की प्रोमिसेस आप इस साल कर रहे हैं, आपकी पार्टी कर रही है, उसी तरीके की प्रोमिसेस आपने 2017 में भी की थी और उस समय आपने हर्ष देखा था क्या हुआ था, आपके 20 एमएलएज आए थे, उसके बाद 3 ने पार्टी छोड़ दी। अब वो दूसरे राउंड पे मैं आऊंगी, लेकिन गुरदीप के पास जाना चाहती हूँ कि गुरदीप, जहां तक कांग्रेस का सवाल है, कांग्रेस के ऊपर बार बार पंजाब में ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि कांग्रेस में गुटबाजी है, Charanjit Singh Channi और नवजोत सिद्धू के बीच में बन नहीं रही है और इसकी वजह से इसका खामियाजा शायद पार्टी को भुगतना पड़ेगा। कैसे एक्सप्लेन करेंगे लोगों को, क्योंकि आम धारणा लोगों के बीच में यही बन रही है कि कांग्रेस में एकजुटता नहीं है इलेक्शंस के पहले।
जी।
आपके सवाल का जवाब तो कल पीसीसी प्रेसिडेंट खुद दे चुके सिद्धू साहब कि बातें फैलाई जाती हैं और किस तरह से फैलाई जाती हैं उसमें आम आदमी पार्टी और बीजेपी भी दोनों प्रोपेगेंडा बेस्ड पार्टीज हैं। तो उनको ये महारत हासिल है कि किसी भी इशू को आउट ऑफ प्रोपोर्शन कैसे दिखाया जाए। जैसे आम आदमी पार्टी की आपने बात की अभी, आम आदमी पार्टी को पिछले जब चुनाव था 2017 का, तो जो सर्वे हुए थे, एक सर्वे ने 93 सीट दी थी, एक ने 97 सीट दी थी, एक ने 100 सीट दी थी, एक ने 87 सीट दी थी। अब ये सर्वे कैसे हुए थे? अब सिमिलर एक सिचुएशन इस चुनाव में भी बन रही है कि लगातार आम आदमी पार्टी के पक्ष में एक माहौल दिखाया जा रहा है, जबकि सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि 2014 में जब केजरीवाल नए नए लोकपाल की लहर पे सवार होकर आए थे और पूरे देश में एक उम्मीद जग रही थी उनके नाम से, तो 24% वोट लोकसभा में आम आदमी पार्टी को पड़ा था। 24% से फिर वो 17 के असेंबली में 23% पे आ गया, 23 से फिर वो लोकसभा में 7.4% पे आ गया और फिर लोकल बॉडीज में 5% पे आ गया।
हम्म।
अब सच्चाई ये है, अब इस सच्चाई को आम आदमी पार्टी कैसे नकार सकती है? जो जो दिख रहा है और जो बिक रहा है वो सच नहीं है। सच क्या है? सच ये है कि आम आदमी पार्टी कहती है कि हमने हेल्थ में बहुत काम किया, और जो भारत सरकार का health and family welfare centres का सर्वे है वो ये कहता है कि पंजाब नंबर वन पे और दिल्ली नंबर उनतीस पे है। इस बात का आम आदमी पार्टी के पास कोई जवाब नहीं है। सच ये है कि दिल्ली के अंदर अगर डिलीवरी होती है प्रेग्नेंट लेडी की तो 8,700 कुछ रुपए का खर्चा आता है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डेटा है। पंजाब में 1603 रुपए आता है। ये कैसे संभव है अगर वहां की व्यवस्था अच्छी नहीं है तो? सच ये है कि 2013 के अंदर 16 नए अस्पताल दिल्ली में बन रहे थे जो 2021 तक कंप्लीट ही नहीं कर पाए। जो 38 हॉस्पिटल है वो केजरीवाल साहब के आने से पहले हैं, उसके बाद एक हॉस्पिटल नहीं बना पाए। अब जब पिछले साल कोविड महामारी में जब देखा कि जरूरत है तो अब काम शुरू किया है। तो आपने 7-8 साल काम क्यों नहीं किया था? किसने रोका था? इनका जो टोटल का टोटल प्रोजेक्शन है, अब वो कहते हैं दिल्ली सरकार में स्कूल बहुत अच्छे चल रहे हैं, जबकि अगर आप गूगल करिए तो आपको पता लगेगा कि जब अरविंदर सिंह लवली एजुकेशन मिनिस्टर थे 2011, 12, 13 में, उस समय सरकारी स्कूल के रिजल्ट प्राइवेट स्कूल से दिल्ली में अच्छे आते थे, 99.8% तक सरकारी स्कूल के रिजल्ट आ रहे थे।
हम्म।
अब वो गिर गए हैं, अब वो 2-3% गिर गए हैं। तो ये कैसे हुआ? तो हर चीज को हर चीज को छुपाते हैं। आज की तारीख में दिल्ली के अंदर प्रिंसिपल्स अपॉइंटेड नहीं है, दिल्ली में रेगुलर टीचर अपॉइंटेड नहीं है। 22,000 टीचर जो हैं वो दिल्ली के अंदर काम कर रहे हैं, किस पे? वो काम कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर। और वो पंजाब को आके ये कहना चाहते हैं कि हम आपकी एजुकेशन व्यवस्था सुधार देंगे। तो पंजाब में ऐसा नहीं है, ये बातें चलती नहीं है। इसीलिए हर साल उनका वोट गिरता गया, और वोट गिरता गया वो एक बात, उनके लोग छोड़ते गए।
कुछ तो कुछ तो केजरीवाल जी के अंदर ऐसी गड़बड़ होगी कि दिल्ली के अंदर उनके सब साथी छोड़ गए, पंजाब में उनके सब साथी छोड़ गए, बीस एमएलए थे, आज दस बचे, ग्यारह बचे, जो 2014 में चार आए थे, तीन चले गए, 2019 में जो एमपी जीते वो साथ नहीं खड़े हैं।
हम्म।
तो कोई तो वजह होगी इनकी पार्टी की फंक्शनिंग में कि वो जो भी इनके साथ आता है, जो भी काबिल होता है, वो छोड़ के चल देता है। तो पंजाब इस बात को समझता है और इसलिए अगर बात मुद्दे की करेंगे तो मुद्दे पे बात करनी चाहिए।
अमरदीप जी, अमर, आ, आपने सुना जो दलीलें गुरदीप ने दी है कि, कि आपका केस जो आपकी पार्टी का लग रहा है कि नाम बड़े दर्शन छोटे, जो एक कहावत है कि आप दिखाते बहुत ज्यादा हैं लेकिन असलियत में वो चीजें धरातल पर है नहीं।
देखिए जी, जो ये कह रहे हैं इतना झूठ का प्रचार जो जो बीजेपी वाले, कांग्रेस वाले, अकाली दल वाले कर रहे हैं आम आदमी पार्टी की पार्टी को लेकर, तो मैं कहना चाहता हूं अगर कांग्रेस इतना ही अच्छा काम कर रही थी तो दिल्ली में दिल्ली वालों ने एक आम इंसान Arvind Kejriwal जी को पहली बार जो 28 सीटें जिताई, एक आम इंसान को, उसके उनंजा दिन को काम को देखकर दिल्ली वालों ने 17 में से 67 सीटें दी। जब उसने पांच साल में दिल्ली के स्कूल अच्छे किए, लोगों को पानी नहीं मिलता था पानी दिया, लोगों को ऐसा पानी दिया कि वाटर वर्क्स का पानी भी दिल्ली में पीने योग्य है, बिजली दिल्ली में लोगों को फ्री की, हॉस्पिटल अच्छे बनाए, और ये कहते हैं कि दिल्ली में काम नहीं हुआ। उन कामों को देख के दिल्ली में सत्रह में से दूसरी बार, तीसरी बार 62 सीट्स दी दिल्ली वालों ने। ये तो इनको आईना दिल्ली वालों ने दिखा दिया Arvind Kejriwal जी के कामों का।
नहीं, लेकिन आप हर राज्य में, आप हर राज्य में अमरदीप जी दिल्ली का मॉडल ही कैसे प्रोजेक्ट कर सकते हैं? हर राज्य की जरूरतें अलग होती हैं।
देखिए, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, हर राज्य में जरूरतें हर राज्य की डिफरेंट होती हैं, पर वहां जो पहले सत्तर पचहत्तर साल से जो पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी के पार्टीज काम कर रही हैं, उनकी नीयत साफ नहीं है, ईमानदारी नहीं है। पंजाब में माफिया चलते हैं, रेत माफिया चलता है, माइनिंग माफिया चलता है, बिजली माफिया चलता
अरे अमरदीप जी, आप कह रहे हैं कि किसी पार्टी की नीयत साफ नहीं है। अभी मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दो तीन दिन पहले मैंने ट्विटर पे देखी थी, उसमें चड्डा, चड्डा को पीछे से बाहर निकलना पड़ा और वो फेस नहीं कर पाए, और वो पूरी सारी चीजें ट्विटर पर थी और वो क्यों नहीं फेस कर पाए? कहीं ना कहीं तो कुछ गड़बड़ है ना आम आदमी पार्टी के साथ भी।
है। जब हम जब हम काम जब हम काम करेंगे, लोग लो, कई लोगों की इच्छाएं नहीं हम पूरी कर सकते, सभी को टिकट नहीं मिल सकती। जब चार लोगों को टिकट नहीं मिली तो वो विरोध करने लगे।
हम्म।
आप ये ये कह रहे हैं कि ये मतलब कि इनके साथी छोड़ के चले गए। देश के लिए काम करना, समाज के लिए काम करना बहुत बड़ी ये हौसले वाली और अंदर से नीयत साफ होनी चाहिए जो Arvind Kejriwal में है।
हाँ गुरदीप बोलिए।
इस बात का जवाब देना जरूरी है नीलू कि दिल्ली में केजरीवाल जीते कैसे? केजरीवाल जीते
हम्म।
पंजाब में आके मैं आपको एक लास्ट बात बताना चाहता हूं।
क्योंकि उस दौर,
हाँ।
हाँ पूरे कर लेने
हाँ जी,
ओके,
दीजिए, पूरी कर लेने दीजिए।
ये लोग पंजाब में जब भी इलेक्शन आते हैं तो माहौल खराब करना चाहते हैं।
हाँ हाँ बोलिए।
देखो पंजाब में बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं गुरु
कौन माहौल कौन माहौल खराब कर रहा है? कौन कर रहा है?
यही यही जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये माहौल खराब करती हैं और पार्टीज लेके आती हैं। इनको पता होता है वोट शेयर जिन पार्टी का है, उन जो आम आदमी पार्टी को डल रही है, ये आम आदमी पार्टी ना आ जाए पंजाब में, वोट शेयर को बांटने के लिए आज पंजाब में कई पार्टियां खड़ी की है। मैं पंजाब वालों को बताना चाहता हूं कि इनके बहकावे में मत आ जाना। ये अकाली दल कांग्रेस के ये पंजाब को सुखी नहीं देखना चाहते, ये पंजाब को खत्म करना चाहते हैं।
हम्म।
तो मैं चाहता हूं इस बार एक मौका पंजाब वालों ने आम आदमी पार्टी को, Arvind Kejriwal जी को देना है और दे के रहेंगे।
हम्म।
चाहे वो अकाली दल, कल सुखबीर बादल जी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने सोशल मीडिया पे 800 करोड़ रुपया खर्चा है कि आम आदमी पार्टी Arvind Kejriwal पे कीचड़ उछालो कि ये पंजाब का दर्दी नहीं है। जो पंजाब वाले जानते हैं, अब उन्होंने दिल्ली में देखा है किसानों ने कैसे Arvind Kejriwal जी ने किसानों के लिए कंधे से कंधा लगा के खड़े रहे, हर पल उनकी हेल्प की। वहां पे जब दिल्ली रूहों पर किसान पंजाब का बैठा था और ये जो मोदी जी है ना, ये वहां पे स्टेडियम मांगते थे Arvind Kejriwal जी से, एक बार इनको स्टेडियम में डाल लो किसानों को तो हम अंदर बंद कर देंगे, पर Arvind Kejriwal जी ने दिए नहीं। वो एक बंदा जो दो हजार
चलिए गुरदीप, हाँ गुरदीप को आ रहे थे, उसके बाद मैं अजय जी के पास जाऊंगी दूसरे मुद्दे पर। हाँ गुरदीप बोलिए।
मैं कह रहा था कि इस बात का जवाब बहुत जरूरी है कि दिल्ली में केजरीवाल क्यों जीते थे।
हम्म।
दिल्ली में केजरीवाल जीते थे क्योंकि 2012, 13, 14 के बीच में झूठ का एक बहुत बड़ा प्रपंच इस देश में रचा गया था, जिसके अंदर ये कहा गया कि कॉमनवेल्थ में, केजरीवाल जी कहते थे ना, कॉमनवेल्थ में बहुत घोटाला हुआ, टू जी में बहुत घोटाला हुआ, लोकपाल आना चाहिए और कोयल में घोटाला हुआ। इतना बड़ा झूठ था कि आज इतने साल के बाद कोल के केस खत्म हो गए। पूरे देश को पता है कि आज टू जी का कोई घोटाला नहीं था। Arvind Kejriwal कुछ भी कुछ भी कुछ भी कॉमनवेल्थ में साबित नहीं कर पाए आठ साल के बाद, ठीक है।
आपके पास आऊंगी अमरदीप जी, आऊंगी।
और वो लोकपाल जिसको लेके वो आए थे, वो लोकपाल आज किसी को मालूम नहीं है। अब केजरीवाल को चिंता नहीं है। और इसका दूसरी तरफ एक एक करके Arvind Kejriwal ने, अब इन्होंने बोला विक्रम मजीठिया को गिरफ्तार कर रहे हैं, उस पर एफ आई आर करके गिरफ्तार नहीं किया। Arvind Kejriwal ने तो माफी मांगी थी कोर्ट में, विक्रम, यही विक्रम मजीठिया थे ना, झूठ बोलकर माफी मांग के डर गए।
हम्म।
नितिन नितिन गडकरी से उन्होंने फिर माफी मांगी Arvind Kejriwal ने, अरुण जेटली से माफी मांगी उन्होंने, कपिल सिब्बल के बेटे अमित सिब्बल से माफी मांगी। तो झूठ बोल के भाग जाना, वो कुछ समय चल गया, वो जब कुछ समय चला उस पर उनको जीत मिली।
हम्म।
लेकिन आज लोगों को पता है कि हर एक बात जो उन्होंने रेज की थी Arvind Kejriwal ने नेता बनने के लिए, और हर एक फिलॉसफी जिसको लेके चले थे, फिलॉसफी उनकी क्या थी?
हम्म।
मैं सबको लेके चलूंगा, मैं सेक्युलर हूं। जब दिल्ली में दंगे हुए नीलू जी, मुझे वो दिन याद है जब दिल्ली के दंगों में लोग मर रहे थे और एंबुलेंस को पुलिस वाले भी घुसने नहीं दे रहे थे दिल्ली, पुरानी दिल्ली के इलाके में। और Arvind Kejriwal के घर पे रात को 11 बजे डॉक्टर्स एम्स के गए थे कि एंबुलेंस की परमिशन दीजिए, हेल्थ डिपार्टमेंट आपके पास है। वो मिलने बाहर नहीं आए और रात को एक बजे वाटर कैनन से उन डॉक्टरों के ऊपर वाटर कैनन से पानी छोड़ा गया। लोग मर गए, लेकिन एंबुलेंस को ले जाने में मदद नहीं की, वो खड़े रहे और आज तक स्टैंड नहीं लिया। ये Arvind Kejriwal का असली चेहरा है, जिसपे वो आते थे उससे आज वो बदल के नजर आते हैं। अब वो अब वो बड़ी बड़ी पूजाएं करते हैं अक्षरधाम के अंदर। अब वो सेक्युलरिज्म की बात नहीं कर रहे हैं, अब वो माइनॉरिटीज को दंगों में बचाने की बात नहीं कर रहे थे, अब वो उन सब प्रूफ को नहीं देते हैं जो उन्होंने आरोप लगाए थे एक एक करके। और अभी इन्होंने बोला हमने बहुत हॉस्पिटल बनाए, मुझे एक हॉस्पिटल का नाम बताइए जो पिछले आठ साल में आपकी सरकार ने बनाया दिल्ली में, एक बता दीजिए।
जी।
मैं अभी आपको गिन के बताता हूँ कि कांग्रेस के टाइम पे कितने शुरू हुए थे जो आपने पूरे नहीं किए, मैं गिन के बता सकता हूँ आपको।
अमरदीप जी, अमरदीप जी,
अमरदीप जी आप एक देखिए, मादीपुर में, सरिता विहार में, अंबेडकर नगर में, द्वारका में, विकासपुरी में, सिरसपुर में, ज्वालापुरी में, बुराड़ी
हाँ जी, हाँ देखिए जी, मैं आपको
अभी अभी आ रही हूँ, अभी आ रही हूँ।
में, छतरपुर में, द्वारका में, कोकीवाला में, नारायणा में, डंडरपुर में, केशवपुरम में, ये सोलह हॉस्पिटल शुरू हुए थे, एक पूरा नहीं किया। आज इक्कीस में बैठे हैं, तेरह में बन रहे थे ये। अब आप बताइए कौन सा एक आपने पूरा किया, कौन सा एक हॉस्पिटल दिल्ली में पूरा किया, आज बता दीजिए।
अमरदीप जी मुझे एक बात आप दीजिए, अभी जो गुरदीप ने सारी चीजें बताई हैं डेटा वाइज, उन्होंने सारे नाम भी गिनाए कि ये ये जगह पे हॉस्पिटल्स बनने थे, कोई हॉस्पिटल्स बने नहीं। अभी आपने बोला कि ये सारी जितनी अलग अलग पार्टीज हैं वो हमें आगे नहीं आने दे रही हैं और षड्यंत्र कर रही हैं, कुछ इस तरह से आपने बातें कही थी। तो आपकी पॉलिटिकल पार्टी भी तो सारी उन्हीं पार्टीज की तरह है। आप कौन सी नई चीज लेकर आए हैं, आपका क्या नया डिजाइन है, क्या नया फ्रेमवर्क आप लेकर आ रहे हैं? अब तो Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी के बारे में यही कहा जाता है कि he is just like any other political party, he is no different from BJP और कांग्रेस।
ये बिल्कुल डिफरेंट है जी बीजेपी और कांग्रेस से। बीजेपी कांग्रेस आज तक जो कर रही है दंगों की राजनीति, जो ये कह रहे हैं ना हमारे अपना गुरदीप जी, दंगों की राजनीति
और आपने जो दंगों में एम्बुलेंसेज नहीं जाने दी, जो अभी गुरदीप कह रहे थे, आपने सुना ना उनकी बातें?
दंगे करवाने में बीजेपी कांग्रेस करवाती है इलेक्शनों में आके, ये Arvind Kejriwal जी की थ्योरी नहीं है दंगे करवाना। वो तो उनका तो ये एक मैसेज है, इंसान का इंसान से भाईचारा, ये पैगाम है हमारा, जो देशवासियों को ये पैगाम देते हैं Arvind Kejriwal जी।
हम्म।
जो पंजाब की आप बात कर रहे हैं, पंजाब में रोजगार, नशा, जो खेती के अपना प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट किया जाएगा, जो व्यापारियों के प्रॉब्लम्स है उनको ठीक किया जाएगा। तो पंजाब में कितनी प्रॉब्लम्स हैं जिनको ठीक किया जाएगा। आज पंजाब खत्म हो रहे, होने पे किनारे पे किया है, जैसे शिरोमणि अकाली दल बादल और कांग्रेस ने जो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो ये जो झूठ, झूठ की जो अपना बैंड बजा रहे हैं ना जो गुरदीप जी, इनको बोलो कि देश के लिए खड़ना सीखिए आप, आप
हम्म।
मैं
ऐसे झूठ का प्रचार मत करिए। तीसरी बार सरकार नहीं बनती आम आदमी पार्टी की दिल्ली में अगर Arvind Kejriwal जी ने 2012 और 13 में कोई झूठ बोला होता।
मैं इनको बता देना चाहता हूँ, जो कहते हैं ना, जो इनके मतलब कि अपना वहां पे जो इतने स्कैंडल्स हुए वो खत्म हो गए जी केस। एसीबी ब्रांच थी दिल्ली में पहले, जो दिल्ली सरकार के पास होती थी, एंटी करप्शन ब्रांच, जो पहले उनंजा दिन की सरकार थी, तो Arvind Kejriwal जी ने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया था। एक साल नरेंद्र मोदी जी ने वहां पे इलेक्शन नहीं होने दिए, वो एंटी करप्शन ब्रांच छीन के सेंटर के पास कर दी, उनके हाथ काट दिए। सिर्फ तैतीस परसेंट अधिकार हैं जो केजरीवाल जी के पास है।
चलिए जी जी, मैं अब अजय जी के पास जाना चाहती हूँ।
मैं
अजय जी, अभी आऊंगी गुरदीप आपके पास। अजय जी, मुझे ये बताइए कि ये जो बिजली, पानी, भ्रष्टाचार, दिल्ली मॉडल, ये जितने भी इश्यूज के बारे में अभी हम चर्चा सुन रहे हैं गुरदीप से भी और अमरदीप से भी, मुझे ये बताइए कि जो पंजाब की जनता है उस जनता को आज क्या चाहिए? बेअदबी का मामला अभी उठा, अभी अचानक से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो सुरक्षा है उसको लेकर भी एक बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है, जो कि एक राष्ट्रीय मुद्दा है, लेकिन उस, उसके लिए पूरे जो दोषारोपण है वो चन्नी सरकार के लिए किया जा रहा है कि पंजाब पुलिस ने काम नहीं किया। आपसे मैं ये समझना चाहती हूँ, because you have your nose to the ground, I really want to know from you कि अभी पंजाब में धरातल पर पंजाब की जनता किस मुद्दे पर वोट डालेगी?
देखिए, निश्चित रूप से रोजगार एक मुद्दा होता है, तमाम सारी जो सिविक प्रॉब्लम्स हैं वो मुद्दा होती हैं, लेकिन वो इतनी बड़ी बड़ा मुद्दा नहीं है कि बहुत कुछ वो बदल देंगी या चीजें कर देंगी, क्योंकि एज सच पंजाब में कोई इतनी बड़ी कोई समस्या है नहीं, नंबर एक।
ओके। हम्म। हम्म।
रही बात जो एक समस्या हुआ करती थी अकाली दल सरकार में नशे वाली, वो अब लगभग ना के बराबर है।
हम्म।
मतलब ऐसा तो है नहीं पूरे हिंदुस्तान में नशे की समस्या है चूंकि, तो पहले की अपेक्षा वो बहुत कम हुई है, मतलब बहुत काबू पाया गया है, इसमें कोई दो राय नहीं। तीसरी चीज ये है कि जो बेअदबी वाला मसला था, उस मसले में जिस तरह से चन्नी ने, चूंकि वो उन्हें तो अभी दो ही महीने हुए हैं, तो जिस तरह से उनके पास दो ढाई महीने में सरकार चलाने में जितना टाइम था, उस दौरान उन्होंने काम किया है और उसको लेके एक्शन हुए हैं, उसको लेके काफी हद तक लोग जो है मुतमईन हैं, कुछ लोग नाराज भी हैं, अभी ऐसा नहीं है।
ओके। हम्म।
तीसरी चीज ये है जो बड़ी चीजें थी पंजाब को लेकर के कि किस तरह से किसानी और दूसरी चीजों में है, तो उन सब चीजों में लगातार सरकार की तरफ से कुछ ना कुछ किया जा रहा है, लगातार किया जा रहा है। और जिस तरह से आ, कैप्टन के समय में जो काम नहीं हुए थे और या लटके हुए थे, वो काम जो है चन्नी ने कंप्लीट कराए हैं।
हम्म।
तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि इतने कम समय में यदि कोई मुख्यमंत्री, चूंकि उसे टाइम तो मिला नहीं है, तो ऐसी स्थिति में जिस तरह से उसने काम किया है और जमीन पे रह के काम किया है, रात दो दो बजे तीन तीन बजे आ, काम करते दिखते हैं, तो उस स्थिति में और सबसे बड़ी चीज है कि प्रचार नहीं होता है उसका, एक जिस तरह से खड़ा किया जाता है कि हुआ वो नहीं होता है।
हम्म।
और यही अंतर भारतीय कहेंगे आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के मुख्यमंत्री चन्नी के बीच में है, मतलब केजरीवाल और चन्नी के बीच में जो अंतर है वो ये है कि चन्नी प्रचार पर जोर नहीं देते हैं, काम पर जोर देते हैं, और Arvind Kejriwal या आम आदमी पार्टी की स्थिति यह है कि प्रचार, पंजाब का कोई कोना, जी मैं इसका एक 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 एक, एक उदाहरण दे दूं नीलू, फिर आप सवाल कर लीजिएगा।
हम्म। तो क्या अजय जी, अजय जी आपने कहा कि चन्नी प्रचार पर फोकस ज्यादा नहीं करते हैं। हाँ, हाँ, जी।
चंडीगढ़ में ही चुनाव था, चंडीगढ़ के चुनाव में चंडीगढ़ के जितने टॉयलेट्स हैं सरकार के पास है, नगर निगम के पास, उसमें सिर्फ एक ही विज्ञापन दिखाई देता था, वो Arvind Kejriwal का। और जो साइकिल के स्टैंड्स हैं और जहां पर वो है उसमें बीजेपी का। मैं मतलब सिंगल एक मैंने नहीं देखा पूरे चंडीगढ़ में कि कांग्रेस का एक भी लगा हो। तो मैं इससे आप समझ सकते हैं कि जो मोहल्लेदारी के चुनाव है उनमें भी इस तरह से चीजें नहीं, तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है। अब आप अपना सवाल करें, फिर मैं जवाब
मैं कह रही हूँ कि आपने बोला कि अगर सब चीज़ें ठीक हो रही थी, जो चीज़ें अमरिंदर सिंह भी पूरी नहीं कर पाए उनको चन्नी जी ने किया है, लेकिन आज ये परसेप्शन कांग्रेस के बारे में क्यों बन रहा है, आपसे समझूंगी, फिर उसके बाद मैं गुरदीप के पास भी जाऊंगी इसको लेकर, कि जो चन्नी जी के बारे में ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस को इसका खामियाजा इस बार भुगतना पड़ेगा, क्योंकि जो गुटबाजी थी, जो भी प्रॉब्लम्स रही हों, नवजोत सिद्धू और चन्नी के बीच में एक समन्वय नहीं बन पाया या कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाया, हाईकमांड बहुत देर से एक्ट, हाईकमांड ने बहुत देर से एक्ट किया, जो भी रीजंस हों, तो क्या आपको लगता है कि कांग्रेस के जो इलेक्टोरल प्रॉस्पेक्ट्स हैं इस बार वो कहीं ना कहीं आम आदमी के पार्टी के कंपैरिजन में या अमरिंदर सिंह की जो अलायंस है उसके कंपैरिजन में कहीं ना कहीं पीछे है कांग्रेस?
दूं। देखिए, मैं एक चीज बताऊं कि जिस तरह से कैप्टन को जब हटाने का डिसीजन शायद देर से लिया गया, यदि ये थोड़ा और पहले ले लिया जाता और जो जो भी नया मुख्यमंत्री बनता उसको टाइम थोड़ा ज्यादा मिलता तो मुझे लगता है ज्यादा बेहतर काम हो सकता था, नंबर एक। नंबर दो, कांग्रेस पार्टी में गुटबाजी बिल्कुल है और ये ठहरी नहीं है।
ओके,
जब से चाहे चन्नी बने हो चाहे चाहे चन्नी ना रहे हो, गुटबाजी का लगातार उनके यहाँ रहा है।
अभी आऊंगी अमर आपके पास।
और मुझे लगता है कांग्रेस का इतिहास है वो कि उसमें कभी ऐसा नहीं रहा, मैंने तो नहीं देखा कि गुटबाजी न रही हो। कभी जब कैप्टन होते थे तो कैप्टन और बाजवा की होती थी, कभी किसी की होती थी, कभी किसी की होती थी, आज भी वही है। थोड़ा सा सिद्धू चूंकि वोकल ज्यादा है, इस कारण समस्या ज्यादा हो जाती है।
हम्म। हम्म।
शेष एज सच देखिए, एक चीज सबको ही मानता है कि सिद्धू ईमानदार है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
और सिद्धू के साथ में समस्या ये है कि वो अपने से ऊपर किसी को नहीं रखना चाहते हैं, तो इसलिए शायद एक समस्या होती है। और सिद्धू जैसा शायद चाहते थे कि चन्नी शायद उनके आगे बिल्कुल उनके बॉय बन के रहेंगे, तो वो स्थिति नहीं हो सकी, इसलिए उन्हें तकलीफ होती है। और चन्नी को लगातार उनका हाईकमान के साथ में जिस तरह से संपर्क है और विश्वास बढ़ गया है, और जिस तरह से उन्होंने काम डिलीवर किए हैं, जो उन्हें एजेंडे दिए गए थे अठारह सूत्री, उसको उन्होंने करके दिया है और उसकी रिपोर्ट सबमिट की है। और आपको बताएं कि दो महीने में हंड्रेड डिसीजंस लिए हैं पंजाब के लिए, जो एक बहुत बड़ी बात है कि दो महीने में इतने डिसीजंस ले लेना, तो और इन स्थितियों में लेना कि जब गुटबाजी थी पार्टी में, तो ये एक बड़ी चीज है।
हम्म।
और इसका असर ये हुआ है कि और खुद चुपचाप गांव पहुंच जाते हैं, रात को दो बजे पहुंच जाते हैं, लोगों के घर पे पहुंच जाते हैं। मतलब इतना कॉमन सीएम मैंने अभी दौर में नहीं देखा। आप सोचिए, Arvind Kejriwal जब सीएम बने थे पहली बार तो बोलते थे कि हम सामान्य से फ्लैट में रहेंगे, ऐसे रहेंगे, लेकिन वो उसके बाद रहे नहीं, उसके बाद में फिर बंगले में पहुंच गए। चन्नी ने जब से मुख्यमंत्री बने तब से, और उन्होंने इसका प्रचार भी नहीं किया, इत्तेफाक से मेरा जाना हुआ तो मुझे मुख्यमंत्री के पास जाना था, तो मैं सीएम हाउस पहुंच गया। वहां पहुंच के मैंने सेक्रेटरी को कॉल किया कि मैं तो यहाँ हूं, यहाँ पे तो सीएम, तो पता चला कि नहीं, वो सीएम हाउस में नहीं रहते हैं, जो स्टेट मिनिस्टर के तौर पे उन्हें बंगला है, बंग, जो स्टेट मिनिस्टर के तौर पे उन्हें बंगला अलॉट हुआ था, वो उसी में ही रहते हैं।
हम्म। अभी आऊंगी, अब अमरदीप आपके पास आऊंगी।
और वहीं पे मैं गया तो आप ये सोचिए उनके बेडरूम में लोग चले आ रहे थे और मेरे सामने कम से कम बीस पच्चीस लोग उनके बेडरूम में घुसे हुए।
हम्म।
आप ये देख के मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि मतलब ये सीएम का बेडरूम है। तो आप ये समझिए कि इतनी जब हम्बलनेस होगी, और सुरक्षा में आपको बताऊं कि सीएम बनने के समय में जो सुरक्षा थी आज उसकी टेन परसेंट सुरक्षा रह गई, मतलब नाइन्टी परसेंट उन्होंने सिक्योरिटी हटा दी है, कम कर दी है।
हम्म। नहीं, आप ठीक कह रहे हैं कि जो ये कॉमन, नहीं, जो एक कॉमन मैन इमेज की बात की Charanjit Singh Channi के बारे में, उनके बारे में बहुत सारे मैगजीन्स में और इस चीज़ के बारे में उल्लेख किया गया है।
ये एक पहली बार देख रहा हूं।
लेकिन जो एक आपका पॉइंट था कि नवजोत सिद्धू अपने आगे किसी को देखना नहीं चाहते, गुरदीप मैं ये सवाल आपके पास लेकर आऊंगी कि आज क्या कांग्रेस के लिए एक बड़ा ड्रॉबैक नहीं है जहां पर जो प्रदेश अध्यक्ष है वो अपने आगे किसी को देखना नहीं चाहता, वो यहाँ तक कि Charanjit Singh Channi की बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो अभी आई हैं कि वो उससे अग्री नहीं करते, तो ऐसे में कोऑर्डिनेशन कितना बड़ा चैलेंज है कांग्रेस के लिए और क्या इस चैलेंज को पार्टी ओवरकम कर पाएगी? कहीं ऐसा ना हो कि वोटर के माइंड में कोई ना कोई कंफ्यूजन हो, जैसा कि अमरदीप भी कह रहे हैं कि आ, लोग अब विकल्प ढूंढ रहे हैं क्योंकि सबको ये लग रहा है कि कांग्रेस भी बिल्कुल बीजेपी की तरह ही है।
नीलू, इसको सवाल के जवाब में आपको कांग्रेस पार्टी को समझना पड़ेगा कि कांग्रेस पार्टी काम कैसे करती है। वो देश की अकेली पार्टी है जो दरअसल लोकतांत्रिक पार्टी है, जहां पे अलग अलग लोग अपने अलग अलग विचारधारा की लिमिट के अंदर भी और अपने अपने स्वभाव के साथ भी, अपने अपने अलग अलग वर्किंग के तरीके के साथ भी जगह बना के चलते हैं। आम आदमी पार्टी हो या बीजेपी हो या कोई पार्टी हो या अकाली दल हो या बीएसपी हो, उनमें ये, ये गुंजाइश ही नहीं है। अगर लीडरशिप से अलग हटकर आप कोई भी बात करोगे तो आपको पार्टी से बाहर फेंक दिया जाएगा। इस बात को आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता तो सबसे अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के अंदर वो फ्लेक्सिबिलिटी है। कई बार वो कॉन्ट्रडिक्शन के रूप में नजर आती है, कई बार वो लगता है कि अंदर मनमुटाव चल रहा है, लेकिन वो ऐसा है नहीं। अलग अलग लोग अपनी अपनी तरह से पार्टी में हैं, अपनी अपनी आवाज बुलंद करते हैं और मिलकर एक लेवल के आगे चलते हैं। ये ये कांग्रेस पार्टी की आज से नहीं, शुरू से फंक्शनिंग है और इसी फंक्शनिंग की वजह से वो पार्टी सफल भी रही और देश को भी एक रखा रहा। माई वे या हाईवे, माई वे या हाईवे का जो कॉन्सेप्ट है वो कांग्रेस पार्टी के अंदर आज भी नहीं है, लेकिन वो आम आदमी पार्टी के अंदर दिखेगा आपको।
नहीं, लेकिन गुरदीप अगर आप देखें टाइम टू टाइम जब हाईकमान को प्रोवोक करने की जब बातें आती हैं, जैसे कि अभी Charanjit Singh Channi ने कहा कि पिछले इलेक्शंस में अमरिंदर सिंह का नाम चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट के रूप में पार्टी ने घोषित किया था और जिसका फायदा भी पार्टी को मिला। आज कांग्रेस अपना चीफ मिनिस्टेरियल कैंडिडेट क्यों नहीं बता पा रही है? Is it going to be Navjot Singh Sidhu और is it going to be Charanjit Singh Channi? There is no clarity on that.
देखो, आपने वर्ड यूज किया प्रवोक, मैं शब्द यूज करूंगा कि उनको आजादी अपनी बात कहने की, और वो पार्टी के दायरे में अपनी बात कह पा रहे हैं।
Okay.
आज कांग्रेस पार्टी का तो बाकायदा चीफ मिनिस्टर है, केजरीवाल को किसने रोका अपना चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट घोषित करने के लिए? उनकी पार्टी में क्यों नहीं? आज उनकी पार्टी में केजरीवाल चेहरे बने हुए हैं जो ना पंजाब से हैं, ना कभी पंजाब में रहे, जिनको पंजाब का मालूम भी नहीं है, उनको ग्रास रूट रियलिटी भी नहीं मालूम है, इसलिए वो जो भी बात कर रहे हैं वो जड़ से कटी हुई है। तो केजरीवाल के ये सवाल पूछा जाना चाहिए ना कि कांग्रेस। कांग्रेस में तो चीफ मिनिस्टर है आज, और एक पीसीसी अध्यक्ष है आज, एक कलेक्टिव लीडरशिप है आज, और ये कांग्रेस के अंदर ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि लोग अपनी बात कहते हैं।
Hmm
और इसीलिए मैं कह रहा हूं, माई वे या हाईवे का जो कल्चर वो भारत की 90% पार्टीज के अंदर है, वो कांग्रेस के अंदर नहीं है। ये कांग्रेस की मजबूती है, ये कांग्रेस की कमजोरी देखना, ये जिस तरह से दिखाया जाता है वो कमजोरी के रूप में नहीं देखते हम लोग। और बात कही अभी अमरदीप जी ने, मैं उनकी बात भी कहूं कि जी उन्होंने अपनी पूरे जवाब में एक भी तथ्य नहीं बोला, रिटोरिक बोला, रिटोरिक में बात की। जितने तथ्य मैंने उठाए, जितने तथ्य, आम आदमी पार्टी के पास कोई जवाब नहीं है। आज उनको 8 साल हो गए दिल्ली के अंदर, 8 साल से उनकी सरकार चल रही है और बिना किसी ऑपोजिशन की सरकार है। अब मुझे बताइए कि उन्होंने रोजगार के लिए क्या किया? 5 गुना पांच गुना नीलू दिल्ली के अंदर Unemployment बढ़ गया। दिल्ली वो जगह थी जहां से पूरे देश के लोग दिल्ली के अंदर एम्प्लॉयमेंट ढूंढने आते थे। आज आठ साल में अंदर दिल्ली के लोग बाहर जा रहे हैं, बेंगलोर जा रहे हैं, पुणे जा रहे हैं एम्प्लॉयमेंट के लिए। ये स्थिति क्यों आ गई?
नहीं, लेकिन जो आपने
2013 में 2013 के अंदर दिल्ली दुनिया का ग्रीनेस्ट सिटी था, आज 2021 के अंदर वो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी हो गया। ये कैसे हो गया? आज आज जितने जितने लोग दिल्ली में छोटा काम करते हैं, रेड़ी पटरी वाले, दिल्ली देश में कानून है उनको लाइसेंस देने का, पौने पांच लाख लोग हैं।
नहीं, ये तो आप बेसिक
दिल्ली केवल उन चार राज्यों में से है जिसमें एक भी व्यक्ति को लाइसेंस नहीं दिया गया। तो केजरीवाल काम कर रहे हैं ना।
नहीं, लेकिन आपने ये बेसिक इश्यूज की बात की और ऑब्वियसली उसका अमरदीप ने जवाब ठीक से और बहुत क्रेडिबल जवाब नहीं दिया, लेकिन मेरा जो सवाल आपसे था और मैंने आपको इंटरप्ट इसलिए किया कि आपने कहा कि कांग्रेस एक बहुत लोकतांत्रिक पार्टी है और सबको डिसेंट करने का अधिकार दिया जाता है, लोग बोल सकते हैं। पंजाब के रेफरेंस में हो सकता है ये ठीक हो, लेकिन when you look at Uttarakhand, कल किशोर उपाध्याय को क्यों पार्टी से निकाला गया? तो अगर इतनी ही लोकतांत्रिक पार्टी है तो फिर किशोर उपाध्याय को क्यों नहीं पार्टी में एडजस्ट किया गया? तो ये अलग अलग स्टेट्स के लिए क्या अलग अलग मॉडल्स हैं, लोकतांत्रिक मॉडल्स हैं?
मैं मैं जवाब दे देता हूँ, मैं जवाब देता हूँ। एक कि किशोर उपाध्याय फ्रंट लाइन के लीडर नहीं थे। कांग्रेस के अंदर अलग अलग जो ग्रुप्स हैं उसमें हरीश रावत हैं, उसमें प्रीतम सिंह हैं, उसमें बाकी लोग हैं, उनको तो नहीं रोका जा रहा है बातचीत करने से, सब अपनी अपनी बात कह रहे हैं। किशोर उपाध्याय को पार्टी से निकाला नहीं गया, पार्टी के पदों से हटाया गया क्योंकि वो बीजेपी के साथ लगातार बातचीत कर रहे हैं। पिछले चार महीने से खबरें आ रही थी, लगातार उनको ये बात करने की कोशिश हुई कि आप ये गलत कर रहे हैं, आप पूर्व अध्यक्ष रहे हैं स्टेट के। जब वो बातचीत बंद नहीं हुई तो क्या कांग्रेस पार्टी वेट करती रहे कि वो जब जाए तब उस पर एक्शन ले? आज भी पार्टी के अंदर है किशोर उपाध्याय, आज भी हैं, लेकिन हाँ पार्टी के पदों से हटाया गया क्योंकि वो बीजेपी से बात कर रहे थे।
ओके
लेकिन जितने बाकी ग्रुप्स पार्टी के हैं उत्तराखंड के अंदर, वो अपनी अपनी बात कह रहे हैं, वो स्क्रीनिंग कमेटी में बात करते हैं, वो कमेटीज में बात करते हैं और वो अलग अलग सहअस्तित्व चलता है, ये पॉलिटिक्स में चलता है आपस में।
ओके
लेकिन मेरे को बात यही है कि केजरीवाल की पार्टी में ये नहीं चलता। जितना टैलेंटेड लोग थे, जितने टैलेंटेड लोग थे, सब बाहर। जो केजरीवाल जी कहेंगे वही सही, उसके अलावा कोई टिक नहीं सकता उस पार्टी के अंदर।
अमरदीप जी, चलिए अमरदीप जी,
और केजरीवाल जी अपनी किसी बात पर टिक नहीं सकते।
हाँ जी,
पिछले आठ साल में कोई एक बात पे टिके हो वो, कोई एक बात पे।
अमरदीप जी,
उन्होंने जितने आरोप लगाए माफी मांग ली, जितने आरोप लगाए माफी मांग ली।
अमरदीप जी, दो सवाल है।
दिल्ली को कहां से कहां पहुंचा दिया, टॉप स्टेट था देश का, आज नीचे
कांग्रेस को खत्म कर
अमरदीप जी, अमरदीप जी,
आ गया, ना रोजगार है, पॉल्यूशन हो गया। पॉल्यूशन के लिए क्या करते हैं, वो बोल दिया जी मैंने वो स्मॉग टावर लगा दिए।
जी,
पूछिए आज कहाँ है स्मॉग टावर उनका पॉल्यूशन में?
अमरदीप जी, दो सवाल है, दो मुख्य सवाल है।
सिर्फ टोटकेबाजी करते हैं।
अब मैं वो बिजली, पानी और पोल्यूशन के मुद्दों पे नहीं जाना चाहती हूँ क्योंकि डिबेट को आगे भी बढ़ाना है, लेकिन मेरा जो सवाल है कि लोकतांत्रिक फ्रेमवर्क की जो बात गुरदीप कह रहे थे कि केजरीवाल की पार्टी में है ही नहीं, और दूसरा जो चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट की बात है, आज एक हफ्ते या दस दिन से मैं सुन रही हूँ कि पार्टी अपना मुख्यमंत्री पद का जो दावेदार है उस नाम की घोषणा करेगा। कौन होगा पंजाब का मुख्यमंत्री अगर आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो? आप क्यों नहीं घोषणा कर पा रहे?
देखिए, हर चीज का एक टाइम होता है। कल Arvind Kejriwal जी पंजाब आए थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा कि मैंने भगवंत मान को कहा कि भगवंत मान हम आपको सीएम चेहरा बनाएंगे पंजाब का। तो भगवंत मान जी ने कहा कि एक बार पंजाब वालों की भी आप राय ले लीजिए।
हम्म।
तो उन्होंने कल एक नंबर इशू किया है कि आप इस नंबर पे कॉल करिए, तो आपको उस कॉल करेंगे तो आपको मतलब कि कंप्यूटर की तरफ से पूछा जाएगा कि आप किसको चाहते हैं पंजाब का आम आदमी पार्टी का सीएम का चेहरा। तो वो लोगों का एक दो दिन में अपना जो सर्वे है वो पूरा हो जाएगा। तो 19 तारीख तक
तो आप पंजाब की जनता पर डिपेंड कर रहे हैं कि आपका चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट घोषित हो, आप जनता पर डिपेंड कर रहे हैं, आपकी पार्टी अपने अपने डिसीजंस नहीं ले सकती कि कौन सा नेता है, या आपके पास नेता ही नहीं।
यस, देखिए देखिए आम आदमी पार्टी जनता से पूछ के ही काम करती है, जनता को क्या चाहिए।
इसमें मुझे कुछ बोलना है।
जो एक मिनट में मुझे मेरी बारी है, मैं इनकी बारी में इनकी बीच में बोला
जी जी।
नहीं, मैं सिर्फ रजिस्टर कर रहा हूं, मैं टोक नहीं रहा सर।
नहीं, तो मेरी टर्न है। जस्ट देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पंजाब में चाहे दिल्ली में जो लोगों को चाहिए उनके मोहल्ले में उनके वार्ड में वही दिया जाता है। जो पंजाब की नीड्स है वो पंजाब वालों को दी जाएंगी। जो पंजाब वाले चाहते हैं हमारा मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए, पंजाब का मुख्यमंत्री वही होगा। ये दिल्ली से कांग्रेस की हाई कमांड से नहीं आएगा कि पंजाब का मुख्यमंत्री कौन होगा। जो आज इनमें बहुत ज्यादा बड़े लेवल पे ये चल रही है बात कि ये आपस में लड़ रहे हैं नवजोत सिद्धू, चन्नी और जाखड़ जी के कौन होगा। नवजोत सिद्धू जी अपनी लेके आते हैं पंजाब मॉडल, अकेले होते हैं, उनके साथ कांग्रेस का कोई भी नहीं होता, कोई उसके पीछे जो बैनर लगा होता है किसी की फोटो नहीं होती चन्नी साहब।
चलिए, ये ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है, ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। मैं अजय दूंगी कि अजय जी 2022 के चुनाव में मुख्यमंत्री पद के लिए नाम घोषित करना क्या एक बहुत बड़ी चुनौती हो गई है? कांग्रेस ने कहा कि नहीं, सबको अपनी राय रखने रखने का अधिकार है और पार्टी जो तय करेगी वो होगा। अब लेकिन अभी कंफ्यूजन है सुनील जाखड़ के बीच में, नवजोत सिद्धू, Charanjit Singh Channi, बहुत सारे ऐसे नाम हैं। इधर आप आम आदमी पार्टी का अगर आप हाल देख लें तो वहां पर भी किसी को नहीं पता कि मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा। अमरिंदर सिंह की पार्टी की अगर हम बात करें तो ये तो लगता है कि अगर वो अलायंस आया पावर में वापस तो हो सकता है अमरिंदर सिंह बने, लेकिन still there is no clarity. तो इस बार क्या मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित करना क्या इतनी बड़ी चुनौती है पार्टियों के लिए, irrespective of which political party is it?
नहीं, मुझे लगता है इतनी बड़ी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आ, मैं एक चीज, जैसा मैं पंजाब की परंपरा को देखता हूँ, कांग्रेस पार्टी ने केवल 2017 ही एक ऐसा था जिसमें मुख्यमंत्री कैंडिडेट का नाम अनाउंस किया था।
Hmm
शेष उन्होंने कभी भी कांग्रेस पार्टी ने पंजाब में मुख्यमंत्री के चेहरे की घोषणा कभी नहीं की है, नंबर एक।
hmm
नंबर दो ये है कि जिस तरह की स्थितियां मैं देख रहा हूं, आपने कांग्रेस के सापेक्ष में पूछा है वही बता रहा हूं।
कि कांग्रेस में ऑलरेडी लगभग लगभग तय सा ही है कि चन्नी जो है मुख्यमंत्री का चेहरा है और उसमें कोई बदलाव होने नहीं जा रहा है यदि चुनाव जीत जाएंगे फिर भी। लेकिन फिर भी हाँ मैं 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 वही वही कह रहा हूँ।
लेकिन नवजोत सिद्धू ये होने देंगे?
लेकिन चूंकि नवजोत सिद्धू की अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं और वो लगातार उसके लिए अधीर होते रहते हैं, बड़ी उन्हें जल्दी बहुत रहती है कुछ पाने की, तो उस कारण से स्थिति ये होती है कि कई बार असहज स्थिति होती है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि पार्टी जो है इसमें कोई और चीजें करेगी और पार्टी भी इस चीज को अभी वॉच कर रही है कि कौन क्या हो सकता है, नंबर एक।
हम्म।
नंबर दो, आ, मुझे लगता है पार्टी भी वो छोड़ेगी कि हाँ जो संसदीय दल होगा वो अपना नेता चुने और उस स्थिति में किसके किसने कैसे जीत के आते हैं और क्या होता है उस स्थिति में ही वो डिसाइड हो जाएगा। मुझे लगता है फाइनल फाइनल स्थिति ये है।
ओके, ओके,
और रही जी, आपने उसी में एक और चीज पूछी थी, जो भारतीय जनता पार्टी और Captain Amarinder Singh का अलायंस है उसमें असलियत में आज उसका जमीनी आधार कुछ नहीं है और चूंकि जमीनी आधार नहीं है इसलिए उस पर मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा वक्त जाया करने का कोई मायने नहीं रहे।
ओके गुरदीप जी, हम्म
अकाली दल में तो अपना कैंडिडेट मुख्यमंत्री का सभी को पता है, उसमें बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इस बार सुखबीर बादल ही के ही चेहरे पर चुनाव लड़ा जा रहा है।
हम्म।
और तीसरी चीज ये है आम आदमी पार्टी की, आम आदमी पार्टी का समस्या ये है कि वो खुद पे ही स्टैंड नहीं ले पाते हैं, कभी कुछ बोलते हैं कभी कुछ बोलते हैं, तो उनकी बातें बदलती रहती हैं। और
आप कह रहे हैं कि जो अमरिंदर सिंह का जो अलायंस है बीजेपी के साथ, उसका कोई बहुत ज्यादा जनाधार आपको नजर नहीं आ रहा है इस चुनाव में।
जी जी।
आ, मैं एक सवाल गुरदीप से करना चाह रही थी कि Charanjit Singh Channi के बारे में ये कहा जा रहा है कि अब वो दो सीट से चुनाव लड़ेंगे, चमकौर साहब और आदमपुर वाली सीट है, और दोनों रीजन्स जो माझा और दुआबा रीजन्स हैं उसमें जो दलित कंसोलिडेशन जिसमें कि हो सके, तो कई लोग ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है Charanjit Singh Channi अपनी विक्ट्री के लिए कॉन्फिडेंट ना हो और ये एक वजह है कि उनको दो सीटों से लड़ना पड़ रहा है। उसकी क्या वजह है?
इसका जवाब दूंगा, लेकिन उसके पहले एक जवाब मैं दे दूं कि केजरीवाल सबसे पूछ के काम करते हैं। केजरीवाल जब दुविधा में फंसते हैं ना तो बचने के लिए करते हैं चार पांच साल में। हालांकि जब उनको उन्होंने एक बुकलेट लिखी थी सीएम बनने से पहले कि मैं हर फैसला पूछ के लूंगा। अब मुझे आम आदमी पार्टी के कोई भी नेता ये बता दें कि दिल्ली में हर मोहल्ले में शराब का ठेका जो खुल गया, करीब नौ सौ नए शराब के ठेके खोले, उसके लिए उन्होंने किस जनता से पूछा, किससे पूछ के वो ठेके खोले थे, और वो ठेके दिए भी किसको?
हम्म।
जो शराब माफिया के चेहरा है पंजाब में दीप मल्होत्रा को। ऐसा तो नहीं अकाली दल के लोग सबको सब जानते हैं।
किसके पास है उनका, उनके कॉन्ट्रैक्ट पंजाब में किसके पास है? कांग्रेस के पास है।
नहीं ठीक है, नहीं एक मिनट, आपने किससे पूछा था, कौन से पब्लिक से पूछा था कि हम आपके मोहल्ले में ठेका खोल दे नहीं खोल दे?
आप उसको ये वो जो दिल्ली सरकार काम कर रही है वो दिल्ली सरकार को पता है।
इस
नहीं नहीं अमरदीप जी, ये तो
नहीं आप बता दीजिए ना, मेरे को एक,
देखिए मैं जो पंजाब में है ना, दीप मल्होत्रा को जो बहुत करप्ट इंसान कह रहे हैं, जो दिलीप दीप मल्होत्रा ही पिछली बार अकाली दल का अभी यहाँ से एमएलए रहा है, उसकी उसी के पास यहाँ के
गुरदीप, जो गुरदीप कह रहे हैं,
अरे मुझे मेरा, आप किसी को दीजिए, आप आप किसी को दीजिए, आप किसी को
कॉन्ट्रैक्ट थे, और अभी कांग्रेस का भी वही चला रहा है, पंजाब का कांग्रेस का भी वही चला रहा है, जिसको करप्ट कह रहे हैं। देखिए
नहीं नहीं
दीजिए। मेरा
दिल्ली के
अमरदीप जी,
सवाल दूसरा है
दिल्ली के भी मैम,
अमरदीप जी, अमरदीप जी,
अमरदीप जी, मेरा सवाल
दिल्ली बीजेपी
जो
है कि
के भी
गुरदीप ने कहा कि
आपने जनता से पूछा, आपने जनता से पूछा कि आपके मोहल्ले में ठेका खोले नहीं खोले,
देखिए, ये जो मेरी बात सुनिए आप, ये जो दिल्ली सरकार ने कई फैसले करने हैं वो देख के ही करने हैं ना, ये तो नहीं है अभी हर बात मतलब कि आप जनता से पूछेंगे।
तो बस मुझे और कुछ नहीं कहना, अब आप <laughs> ठीक है।
पहले भी दारू बिकती है दिल्ली में, पहले भी दारू बिकती है
नहीं नहीं
अरे मुझे
दिल्ली में, अगर अच्छी और अच्छी दारू बिके और अच्छी
अमरदीप जी, अमरदीप जी,
ठीक है, अब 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 मुझे इसमें कुछ नहीं
अच्छे मतलब कि फैसिलिटी मिले लोगों को,
अमरदीप जी,
कहना, वो स्पष्ट हो गया।
उसमें क्या दिक्कत है?
आपने आपने जवाब नहीं दिया, लेकिन आपने
दारू तो जिसने पीनी है वो किलोमीटर से भी लेकर नहीं, मैं ये
पब्लिक से
जवाब इस बात का नहीं
जवाब बहुत
वो वो सिर्फ पब्लिक
दिया।
गलत है।
से नीलू,
कांग्रेस दिल्ली में खत्म हो चुकी है, एक भी सीट नहीं है दिल्ली वाले कांग्रेस को
अन्य,
अमरदीप जी
पसंद
अरे एक मिनट
सुन तो लीजिए, अमरदीप जी
नहीं करते।
सुनिए,
मुझे पता है आपको भी बहुत जल्दी है।
मैम ये जो लोग, ये जो लोग
अमरदीप जी, आपने गुरदीप का सवाल का जवाब नहीं दिया।
नहीं
गुरदीप ने ये कहा कि जब केजरीवाल फंसते हैं तो वो फिर जनता के पास चले जाते हैं। अब वो माइंड में कंफ्यूजन थी पार्टी के, आपके पास कैंडिडेट्स नहीं है तो आप जनता के पास चले गए अपना चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट की घोषणा करने।
हमारे पास कैंडिडेट है, हमारे पास भगवंत मान जी मुख्यमंत्री चेहरा है,
तो बताइए कौन सा कैंडिडेट है, क्या नाम है? भगवंत नाम, भगवंत मान।
भगवंत मान जी हमारे सीएम के कैंडिडेट हैं। तो जो भगवंत मान जी ने कहा कि जो लोगों से भी एक बार पूछ लीजिए, ऐसा ना हो कि लोग मुझे पसंद ना करें, तो इसलिए वो कैंपेन चलाया गया है। कांग्रेस पहले अपनी दिखाए
अब मैं
ओके, हाँ हाँ
दिल्ली में, फिर बात करे।
नीलू, हाँ, जो दूसरा सवाल आपने पूछा चन्नी के,
गुरदीप, आप आप अपनी, हाँ
खत्म हो चुकी है कांग्रेस दिल्ली में और देश में।
एक एक की एक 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 तो ये कि चन्नी कहाँ से लड़ेंगे अभी तय नहीं हुआ, लेकिन जब नरेंद्र मोदी दो जगह से लड़ते हैं, गुजरात में और वाराणसी में, तो पूरे देश में ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि वो हिंदू वोट कंसोलिडेट करने के लिए दो जगह से लड़ रहे हैं।
चलिए चलिए देखेंगे कौन कौन सी पार्टी खत्म होती है। गुरदीप का सवाल जवाब ले लेते हैं।
लेकिन जब कांग्रेस के लीडर लड़ेंगे दो जगह से, तो प्रोपेगेंडा ये किया जाता है कि वो सीट कमजोर है इसलिए लड़ रहे हैं। नहीं, अगर कोई बड़ा लीडर लड़ता है दो अलग अलग एरिया से, तो वो यही मैसेज देता है कि मेरी ये फिलोसफी है, मेरी ये पॉलिटिक्स है, और इसको मजबूत करने के लिए मैं दो जगह से इसलिए लड़ रहा हूं कि दो जगह के लोगों में डायरेक्ट अपनी मैसेज दे सकूं। तो ये जो चीज है, दिल्ली अटल बिहारी वाजपेयी दो जगह से लड़े, कई बार लड़े थे, तब तो ये मैसेज नहीं किया। इंदिरा गांधी लड़ी थी, कोई कह दे कि इंदिरा गांधी कमजोर नेता थी, तो ये नहीं है। ये जो जब जब मोदी लड़े तो अलग उसकी एनालिसिस हो, और अगर चन्नी के लड़ने की बात आए तो अलग एनालिसिस हो, ये बात गलत है। सवाल बहुत सीधा सा है, सवाल सीधा सा ये है कि पंजाब के अंदर चुनाव है, पंजाब के अंदर कांग्रेस पार्टी के अंदर कई नेता हैं, वो मिलकर चुनाव लड़ेंगे, और आम आदमी पार्टी जिसका वोट शेयर 2021 फरवरी में एक साल पहले तक 5% पर सिमट गया था, वो केवल प्रोपेगेंडा के दम पे आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है।
हम्म।
वो अभी ढूंढ रही है कि उसका चेहरा कौन होगा, उसको अभी तक अपना चेहरा नहीं मिला, एक भी लीडर अभी तक नहीं मिला, वो ढूंढ रही है।
ओके
और तीसरी बात कि दिल्ली में जो कुछ उन्होंने नहीं किया वही वही क्लेम वहां जाके करते हैं कि हमने किया, लेकिन इस दौर में वो क्लेम छुपेंगे नहीं, क्योंकि पंजाब हर हर इंडिकेटर पे आज भी दिल्ली से आगे है, हर इंडिकेटर पे आगे है, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट का हो, चाहे वो Sanitation का हो, चाहे वो हाउसिंग का हो, चाहे वो एजुकेशन का हो, चाहे वो हेल्थ
ओके
बिल्कुल सब कुछ गलत बोल रहे हैं, सब कुछ गलत।
का हो, हर इंडिकेटर।
इतना
अमरदीप जी,
आप मुझे
झूठ मत बोलिए गुरदीप
अमरदीप
दीजिए, आपका डेटा
जी, इतना झूठ मत
जी, अब आपसे एक टिप्पणी लेकर मैं प्रोग्राम खत्म करूंगी अजय जी से। हाँ अमरदीप जी बोलिए, बताइए, आप तो बहुत कॉन्फिडेंट है कि आपकी सरकार बनने वाली है।
मैम, इतना झूठ ये लोग मत बोले। पंजाब का नौजवान, मैम ये इतना झूठ जो बोल रहे हैं गुरदीप जी और हमारे अजय जी, मैं कहता हूं कि पंजाब में कहते हैं रोजगार है, पंजाब का हर हर घर में जो नौजवान है बाहर जा रहा है।
आप डाटा दीजिए।
पंजाब में इतनी महंगी पढ़ाई है और उसके बाद भी रोजगार नहीं है, क्यों लोग बाहर जा रहे हैं? ये लोग कहते हैं Sanitation, पंजाब का Sanitation बिल्कुल खत्म हो चुका है। यहाँ पे जब भी कोई बारिश आती है तो सभी के घरों में पानी चला जाता है। ये किस बात पे खड़े हैं? हर बात पे गप गप झूठ झूठ ऐसे बोलते हैं कि लोगों को सच लगे।
अमरदीप जी, अजय जी, अजय जी ने यहाँ पर प्रोग्राम में पंजाब के लोगों को इतनी प्रॉब्लम है नहीं, और जो प्रॉब्लम्स थी वो रिजॉल्व की गई हैं।
पंजाब में नशा मैम प्रॉब्लम नहीं है, तो इसीलिए तो लोग चाहते हैं, ये कहते हैं इनका वोट शेयर पांच परसेंट था। इनको मैं बता देना चाहता हूं गुरदीप जी को, शायद इनको पता नहीं है राजनीति में लोग हर इलेक्शन को अलग नजरिए से देखते हैं। एमएलए की इलेक्शन को अलग नजरिए से देखते हैं, एमपी की अलग से देखते हैं, एमपी की इलेक्शन को अलग से देखते हैं।
तो जिन्होंने Sanitation देखना था वहां पे क्यों हार गए आप?
गुरदीप जी मैं आपको बताता हूं, आज पंजाब के जो सर्वे है ना, वो सर्वे में आम आदमी पार्टी एक मौका आम आदमी पार्टी को देना चाहते हैं।
अमरदीप जी, अमरदीप जी, Sanitation तो म्युनिसिपल लोग देखते हैं, तो म्युनिसिपल में आप क्यों हार गए?
मैं आपको बताता हूं, अरविंद अपना Captain Amarinder Singh ने साढ़े चार साल जो करप्शन की और पैसा राहुल गांधी को बचाने में लगे हुए थे, अब उनको लगा कि हम सरकार नहीं बना रहे हैं पंजाब में, तो चन्नी एक पत्ता खेला।
बहुत देखिए, देखिए यहां मुझे इंटरवीन करना पड़ेगा।
चन्नी को ऐलान जीत मंत्री ऐलान किया
आप लोग, आप लोगों के, आप
चलिए मुझे
गया पंजाब में कि चन्नी एक ऐलान जीत मंत्री है, किसी को फायदा हुआ चन्नी के किसी चीज का?
बिल्कुल परफेक्टली ट्रेंड, आप अमरदीप, आप जो है अरविंद केजरीवाल, केजरीवाल से परफेक्टली ट्रेंड हैं कि जब, जब कोई भी डेटा नहीं हो
मुझे आप बताइए कि चन्नी ने जितने ऐलान किए किसी को फायदा हुआ? चन्नी के पास आप कहते हैं पंजाब
एक एक करके,
तो बोल दो पैसा दिया,
की बात करते हैं, दस दस लोग चन्नी के
एक हाँ
ठीक है।
ऊपर कैमरा लेके जाते हैं, चन्नी जहां भी जाता है।
आज तक।
चन्नी पहले एक अपना टेक्निकल अपना एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं अपने जीवन में, तो पिछली बार कैबिनेट में क्या किया उन्होंने, क्या ईमानदारी की? चार यूनिवर्सिटियां टेक्निकल की पंजाब में बंद होने के किनारे में है, दो में वीसी वीसी नहीं है इन यूनिवर्सिटी में।
चलिए, नहीं नहीं, आप जो कह रहे हैं वो,
अब वो ईमानदारी का मुखौटा जो डाल के मैम बात कर रहे हैं वो गलत बात है उनके लिए।
लेकिन अमरदीप जी, आप, आपके समर्थन में ही रहूंगी। अगर आपकी सरकार बनेगी तो आपने कहा है कि वो वाकई में एक बड़ा, बड़ी आपके लिए उपलब्धि होगी, क्योंकि अगर आम आदमी पार्टी की सरकार पंजाब में बनती है तो फिर आम आदमी पार्टी वो करिश्मा करके दिखाएगी जो कि किसी भी शायद रीजनल पार्टी ने नहीं किया होगा, क्योंकि आपकी पार्टी के लिए बोला जाता है कि वो एक दिल्ली टैग कैरी करती है, और अगर आप दूसरे राज्य में अपनी सरकार बना लेते हैं तो किसी भी क्षेत्रीय दल ने शायद ये काम नहीं किया, चाहे वो बीजेडी हो या वाईएसआर कांग्रेस हो या कोई भी और पार्टी हो। तो चलिए, अगर बनेगी आम आदमी पार्टी की सरकार तो फिर आपसे सवाल करूंगी और गुरदीप से भी सवाल करूंगी कि क्यों कांग्रेस नहीं आई, और अगर कांग्रेस भी आई तो कांग्रेस के बारे में और सवाल करेंगे। तो आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. आपसे फिर मुलाकात होगी अगले हफ्ते।